नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल पे World Affairs के अंदर। साथियों आज यहाँ पे 27 जून और शुरू करते हैं 27 जून के बहुत ही शानदार Current Affairs को पहले क्वेश्चन के साथ में। अभी हाल ही में देखिए भारत के जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, उनके द्वारा कहा गया है कि वो आईएनएस यहाँ पे विक्रांत को शामिल करेंगे भारतीय नौसेना के बेड़े में किस वर्ष के अंदर, तो इसका सही आंसर यहाँ पे देखिए 2022। यस, तो 2022 में देखिए भारत के नौसेना में आईएनएस विक्रांत को भी शामिल कर दिया जाएगा। सर आईएनएस विक्रांत सुना, सुना हुआ लग रहा है, देखिए आपने जो सुना है वो अलग है। हम जब बात करते हैं आईएनएस विक्रांत के बारे में तो देखिए भारत के अंदर बनने वाला पहला जो made in India aircraft carrier है वो है आईएनएस विक्रांत, और जिसे कमीशन किया जाएगा 2022 के अंदर। इसे आप इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर 1 या आईएसी 1 भी कह सकते हैं। और ये भारत के अंदर देखिए बनने वाले यहाँ पे बहुत ही बड़े और खासकर आत्मनिर्भर भारत के बहुत अच्छे एग्जाम्पल के तौर पे जाना जाएगा। एर्नाकुलम जो पार्ट ऑफ कोचिन एयरपोर्ट, जो पार्ट ऑफ कोचिन पोर्ट है उसमें शामिल किया जा रहा है। और भारत की आजादी के 75वें उपलक्ष्य के उपलक्ष्य में इसे देखिए भारत में कमीशन किया जाएगा। तो हम जब बात करते हैं इसका देखिए जो सी ट्रायल है वो 2022 में पूरा हो जाएगा और एक्सपेक्ट किया जा रहा है 2022 से ही देखिए इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। अभी हाल ही में भारत की जब बात करते हैं तो भारत के पास अभी एकमात्र यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर है जो रशियन ओरिजिन है, जिसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य। तो आईएनएस विक्रमादित्य मेरे साथियों जो 30 एयरक्राफ्ट को ले जाने में सक्षम माना गया है। देखिए कैपेसिटी यहाँ पे 34 की आसपास की तो नॉर्मली है, जिसमें 24 मिग 29 के हैं, 10 हेलीकॉप्टर्स हैं, ये बदलती रहती है, ठीक है। अभी रिसेंटली आईएनएस सह्याद्री को देखिए यहाँ पे best ship of the eastern fleet among the capital ship में अवार्ड दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे इंडियन नेवी का 31वां जो एडिशन हुआ था कॉर्पोरेट एक्सरसाइज का भी थाईलैंड शुरू किया गया था। और अभी हाल ही में देखिए पैसेज एक्सरसाइज की गई है इंडिया यूएसए के नेवी के बीच में इंडियन ओशन रीजन में। इंडिया की नेवी है उसने कंट्रीब्यूशन दिया है टू फाइट अगेंस्ट कोविड 19। आप जानते हैं मेरे साथियों यहाँ पे दो बेहतरीन ऑपरेशन चले थे, एक था ऑपरेशन समुद्र, समुद्र सेतु 1 और समुद्र सेतु 2, जिसके अंदर विदेशों से बहुत सारे ऑक्सीजन कंटेनर्स थे जो इंडिया लाए गए थे by the help of the Indian navy. Next question दिया गया कि अभी हाल ही में वो कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसने टाई अप किया पे किसके साथ में, जिसने टाई अप किया देखिए एनएसडीसी के साथ में to launch the digital skill championship champions programme. तो इसका सही आंसर देखिए व्हाट्सएप है। आप देख पाएंगे कि व्हाट्सएप ने यहाँ पे एनएसडीसी के साथ टाई अप किया और इसकी जानकारी दी गई यहाँ पे मनीष कुमार के द्वारा, जो वर्तमान में एमडी सीईओ है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के। इसमें कहा जा रहा है कि व्हाट्सएप और एनएसडीसी यहाँ पे लॉन्च करने वाले हैं डिजिटल स्किल चैंपियन प्रोग्राम, जिसमें कह रहे हैं कि वो यहाँ पे भारतीय युवा को ट्रेनिंग देंगे ऑन डिजिटल स्किल्स और साथ ही साथ देखिए उन्हें काबिल कराएंगे ताकि वो किसी भी प्रकार की जॉब्स को प्राप्त कर सके। देखिए यहाँ पे जॉब्स तो बहुत है, लेकिन हमारे अंदर वो स्किल्स नहीं है जो यहाँ पे जॉब के लिए मांगी जाती है। बहुत से विद्यार्थियों में कमी माई जा, कमी है।
तो इसके लिए 50 कैंपस को चुना गया है पायलट प्रोजेक्ट के लिए, जिसके अंदर 5 राज्य है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और राजस्थान। और ये बात यहाँ पे की जा रही है। अभी हाल ही में देखिए ट्विटर इंडिया ने यहाँ पे धर्मेंद्र चतुर को एज ए ग्रीवांस ऑफिसर चुना है। यहीं पे फेसबुक की बात करते हैं तो स्फूर्ति प्रिया है ग्रीवांस ऑफिसर, और यहाँ पे परेश बी लाल है जो ग्रीवांस ऑफिसर चुने गए यहाँ पे व्हाट्सएप के लिए। एनएसडीसी अंडर सेक्शन 25 ऑफ कंपनीज एक्ट 1956 में इसकी स्थापना की गई थी यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत, और as a public private partnership model पे काम करता है। ए एम नायक इसके चेयरमैन है, मनीष कुमार एमडी सीईओ है, और 31 जुलाई 2008 को न्यू दिल्ली में इसका स्थापित किया गया था। हम जब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन के लिए, यहाँ पे किस भारतीय ने जीता है bronze medal in I double S F यहाँ पे वर्ल्ड कप 2021? देखिए क्रोएशिया के अंदर यहाँ पे इंडिया जो शूटिंग कंपटीशन वो शुरू किया गया था जिसका नाम है I I double S F यहाँ पे, और इसमें जीता किसने? सौरभ चौधरी ने। तो सौरभ चौधरी ने यहाँ पे जीता देखिए ब्रॉन्ज मेडल, आप देख पाएंगे। तो यहाँ पे पहला जो मेडल है, जो गोल्ड मेडल है, ये जीता किसने यहाँ पे? ईरान के जो जावाद फरोगी है उनके द्वारा। यहाँ पे सर्बिया के देखिए हम जब बात करते हैं तो दमीर माइक के उनके द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया है। और हम जब बात करते हैं तो भारतीय है जिनका नाम है क्या? सौरभ चौधरी, इन्होंने जीता है यहाँ पे कौन सा bronze medal in the 10 metre air pistol rifle, यहाँ पे बात की जा रही है। देखिए मनु भास्कर और यश यशवनी देखिए सिंह देसवाल ने सेवंथ एट्थ पोजीशन को ग्रैब किया, वहीं पे अभिषेक वर्मा ने ग्रैब की है फिफ्थ पोजीशन को। तो यहाँ पे बहुत ही फेमस देखिए हमारे air 10 metre air pistol में राइफल व्यक्ति है देखिए साथी कौन यहाँ पे? सौरभ चौधरी जी। अभी भारत की जब बात करेंगे तो भारत के 15 इंडियन शूटर्स हैं देखिए जो क्वालिफाई कर चुके हैं इस बार ओलंपिक्स 2021 के लिए, 2020-2021 के लिए, जिसमें बहुत एक्सपेक्ट की जा रही है कि वो अच्छे मेडल्स को लेके आएंगे। हम बात करते हैं National Rifle Association of India के बारे में, जिसकी स्थापना हुई थी 1951 में, 1951 में। और यहाँ पे देखिए रणेंद्र सिंह, जो रणेंद्र सिंह है वो यहाँ पे प्रेसिडेंट माने गए हैं, प्रेसिडेंट हैं एक्चुअल में। हम बात करते हैं इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, मुख्यालय पड़ता है जर्मनी के देखिए म्यूनिख में, 1907 में स्टैब्लिश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने सक्सेसफुली लॉन्च कर ली है यहाँ पे test fire the subsonic cruise missile जिसका नाम है निर्भय। इसको देखिए यहाँ पे फायर, इसको टेस्ट किया गया पे डीआरडीओ के द्वारा। तो भारत के अंदर जो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन है that is DRDO, इसके द्वारा देखिए यहाँ पे टेस्ट की गई है किसे निर्भय को, कहाँ पे उड़ीसा के चांदीपुर के अंदर जो बालासोर का क्षेत्र पड़ता है मेरे साथियों। तो यहाँ पे ये आठवां टेस्ट है जो किया गया इस मिसाइल का। सबसे पहला टेस्ट किया गया था 12 मार्च 2013 को, जो फेल हुआ था, फिर 14 में फेल था, 15 में फेल था, 16 में फेल था, और फाइनली हम देखिए यहाँ पे सफलता प्राप्त कर ली है। तो यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं मेरे साथी तो इंटीग्रेटेड जो टेस्ट रेंज पड़ता है चांदीपुर में उड़ीसा राज्य के अंदर, बालासोर में, तो वहां पर ये टेस्टिंग की गई है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो निर्भय है ये फास्ट है, किससे फास्टर है? बाबर से और यहाँ पे टोमाहॉक से। देखिए पाकिस्तान की जो मिसाइल है वो है बाबर, और यहाँ पे अमेरिकन जो मिसाइल है वो कौन से पे टोमाहॉक है, उससे भी फास्टर मानी गई है। इसे डीआरडीओ के द्वारा बेसिकली यहाँ पे लॉन्च किया गया और मैन्युफैक्चर भी किया गया। अभी हाल ही में देखिए डीआरडीओ ने यहाँ पे 6000 करोड़ का जो अमाउंट है वो दिया है किसे यहाँ पे भारतीय सेना को to purchase of indigenous air defence guns और एम्यूनिशन। और ये डिफेंस गन को यहाँ पे मैन्युफैक्चर किया जाएगा पे डीआरडीओ के द्वारा, जिसके वर्तमान में चेयरमैन कौन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी हैं, और उन्नीस सौ अट्ठावन को इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया भी हाल ही में वो कौन सी कंट्री है जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाने वाली है तिब्बत के अंदर। देखिए भारत का जो पड़ोसी क्षेत्र है वो है तिब्बत का है। आप जानते हैं कि तिब्बत पहले कभी स्वतंत्र हुआ करता था, लेकिन बाद में यहाँ पे चाइना के द्वारा इसे पूर्ण रूप से अधिग्रहण कर लिया गया। तो तिब्बत के अंदर देखिए जो भारतीय सीमा मिलती है, तो भारत और तिब्बत के बीच में देखिए जो कहीं ना कहीं क्षेत्र विस्तार है वो काफी देखने को मिल जाता है। और भारतीय की जो बात करेंगे तो बहुत सारे क्षेत्र है जो तिब्बत में मिलेंगे, जैसे कैलाश मानसरोवर की मैं बात करता हूँ तो कैलाश मानसरोवर जो भारतीय के लिए हिंदू धार्मिक संस्कृति में बहुत ही मुख्य स्थल माना गया है, वो तिब्बत के रीजन में आता है। इसी प्रकार से देखिए हम जब बात करते हैं तो बहुत सारे क्षेत्र हैं जो तिब्बत के रीजन में पड़ते हैं। ल्हासा की बात करते हैं वो तिब्बत के एरिया में पड़ जाता है। अब हुआ क्या देखिए कि चाइना ने ना भारतीय को थोड़ा सा कह सकते हैं इंटरनेशनल रिलेशन के तहत ही इस एरिया में हाई स्पीड जो ट्रेन में चला दी गई है, और ये जो ट्रेन रेलवे जो मार्ग बनाया गया है ये अरुणाचल प्रदेश के पास बनाया गया है। तो बहुत ही चतुराई से देखिए चाइना ने पूरा का पूरा क्षेत्र विस्तार किया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे हम जब बात करते देखिए तो चाइना के बीच में तो भारत की आजादी से पहले भारत और चाइना के बीच में सिर्फ एक ही लाइन हुआ करती थी, जो थी यहाँ पे मैकमोहन लाइन, जो जो भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से मिलती थी। लेकिन जब जैसे ही तिब्बत में कब्जा कर लिया तो अब यहाँ पे भारत और चाइना के बीच में यहाँ पे तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी सीमा है, और इसे देखिए नाम दिया गया जो है L A C, that is line of actual control मेरे साथियों। और हम जब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात, उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के युद्ध के बाद ही I T B P की स्थापना की गई थी, और I T B P ही यहाँ पे भारत और चीन की सीमा की सुरक्षा भी करती है। ये सारे के सारे फैक्ट आपको मैं डिटेल से बता दी है। यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला है। अभी हाल ही में देखिए डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पे सक्सेसफुली टेस्ट की गई यहाँ पे एक इंडिजिनस डेवलप्ड यहाँ पे रॉकेट को चांदीपुर में, जो क्या नाम है इसका, तो इसका नाम है देखिए पिनाका ईएस। तो पिनाका देखिए हम जब बात करते हैं मेरे साथियों तो इंडिया ने टेस्ट कर लिया यहाँ पे न्यू रॉकेट जिसका नाम है पिनाका। हम जब बात करेंगे देखिए तो यहाँ पे चांदीपुर जो ऑफ कोस्ट है कहाँ पे, उड़ीसा में, वहां पे इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है, और वहां पे देखिए साथियों 45 किलोमीटर की जो डिस्टेंस पर टारगेट करने वाला जो रॉकेट क्षेत्र है, रॉकेट है, उसका नाम है पिनाका। देखिए पिनाका की जब बात करते हैं, ये मल्टी बैरल यहाँ पे रॉकेट लॉन्चर है। आप समझिए पिनाका यहाँ पे क्या है, तो मल्टी बैरल यहाँ पे रॉकेट लॉन्चर है, ये बात यहाँ पे की जा रही है। अच्छा, इसकी फोटो देखिए आपको यहाँ पे नजर आने वाली है। अब यहाँ से देखिए जो रॉकेट्स हैं वो छोड़े जा सकते हैं। अब हम जब बात करते हैं साथियों, तो इसको देखिए जॉइंटली डेवलप किया गया है किसके द्वारा, तो पुणे बेस्ड यहाँ पे अरमानाट देखिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट है जिसे बोलते हैं ARD, साथ ही साथ में high energy material research laboratory है, इनके साथ जॉइंटली इसे डेवलप किया गया है। और इसमें सारा का सारा जो नेविगेशन है वो दिया गया पे Indian regional navigation satellite system के द्वारा, जिसे बोलते हैं IRNSS। India का ये खुद का जीपीएस सिस्टम भी है, ठीक है। यहाँ पे 2016 में देखिए पिनाका एम के वन आया था, आप देख पाएंगे पे पिनाका एम के वन है जो रॉकेट लॉन्चर है, और पिनाका एम के टू है जो देखिए यहाँ पे अभी आया है, जिसमें 60 किलोमीटर की जो रेंज है उसका सफल ट्रायल यहाँ पे दे दिया गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखिए अभी हाल ही में भारत को यहाँ पे कौन सी कंट्री जिसने अनाउंस किया कि वो भारत को 9.3 मिलियन जो सहायता राशि देने वाला है तो बिल्ड कोल्ड चेन सिस्टम। तो इसका जो सही आंसर वो क्या पे जापान है। यस, देखिए जापान ने भी कह दिया कि वो इंडिया को देने वाला है 9.3 बिलियन यहाँ पे US dollars to India for building cold chain system for fighting COVID 19 जो यहाँ पे पेंडेमिक चल रही है। अब ये ऐसा क्यों किया गया, देखिए कारण है। हम बता दें कि भारत में बहुत सारी वैक्सीन ही हैं, लेकिन भारत में बहुत सारी वैक्सीन खराब होती जा रही है। क्यों खराब हो रही है? क्योंकि हमारे पास वैक्सीन को स्टोर करने के लिए प्रॉपर यहाँ पे कोल्ड चेन मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है। देखिए वैक्सीन को एक प्रॉपर टेम्परेचर पर रखा जाता है। यदि टेम्परेचर में ज्यादा फ्लक्चुएशन हो जाए, यदि टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई जाए, बहुत ज्यादा लो जाए, तो यहाँ पे वैक्सीन की जो एफिशिएंसी है वो कम होना शुरू हो जाती है। तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे बहुत सारे वैक्सीन हैं जिनके अंदर यहाँ पे एक परफेक्ट टेम्परेचर कहा गया है, जैसे फाइजर है तो फाइजर में कहते हैं कि आप इसे छह महीने तक संरक्षित कर सकते हैं यदि इसमें टेम्परेचर माइनस एटी से माइनस सिक्सटी रखा जाएगा। वहीं पे मॉडर्ना की बात करते हैं तो वहां पे आप इसे लगभग छह महीने तक संरक्षित कर सकते हैं जब टेम्परेचर यहाँ पे माइनस ट्वेंटी के आसपास का है। और कोवैक्सीन की बात करते हैं तो दो से आठ डिग्री सेंटी, डिग्री सेंटीग्रेड पर सेल्सियस पे ये काम करना शुरू कर देता है। तो भारत के अंदर ये कहा जा रहा है कि हमें ना वैक्सीनेशन की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए एक proper cold chain management system की आवश्यकता है, जिसके लिए यहाँ पे जापान फंडिंग करने वाला है नाइन पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर्स की बहुत बड़ी फंडिंग है जापान के द्वारा पे की जा रही है। चलिए क्वेश्चन ये है, अभी हाल ही में देखिए जब बात करते हैं तो यहाँ पे श्री संजय धोत्रे जो मिनिस्टर है स्टेट फॉर, फॉर एजुकेशन के, इनके द्वारा देखिए एक यहाँ पे उद्घाटन किया गया है एक रैपिड एंटीजन टेस्ट का, जो किस आईआईटी के द्वारा डेवलप किया गया है। तो ये डेवलप किया गया देखिए यहाँ पे आईआईटी दिल्ली के द्वारा। तो अभी आईआईटी दिल्ली ने यहाँ पे एक रैपिड एंटीजन टेस्ट बनाया है जिसका नाम है सेंसिट। तो सेंसिट यहाँ पे rapid COVID nineteen antigen testing kit है और इसमें कह रहे हैं कि 86% सेंसिटिविटी है और 100% स्पेसिफिक है। इसकी प्राइस कितनी है बच्चे यहाँ पे पाँच पचास रुपए और मात्र पांच मिनट के अंदर आपको जो टेस्ट वो दे देगा, इसका जो रिजल्ट है वो सामने आ जाएगा। अब देखिए हम जब बात करते हैं साथियों तो इसमें ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे माइलैब डिस्कवरी सॉल्यूशन जो पुणे बेस्ड एक कंपनी है, जो एक लेबोरेटरी है, उन्होंने भी ना एक रैपिड एंटीजन टेस्ट बनाया जिसका नाम है कोविशेल्फ, ठीक है। अब ये होता क्या, देखिए रैपिड एंटीजन टेस्ट क्या है। देखिए हमारे शरीर में जो भी बीमारी आती है वो एंटीजन के कारण ही आती है। तो कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट जिससे हमारे शरीर में बीमारी हो जाती है उसे डिटेक्ट करने का जो टेस्ट है वो है RAT, that is rapid antigen test. ये याद कर लीजिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन बनने वाला है। यहाँ पे किस ऑथर की किताब है इट्स अ वंडरफुल लाइफ, तो वंडरफुल लाइफ देखिए यहाँ पे लिखी गई है किसके द्वारा पे, बहुत ही फेमस व्यक्ति है जिनका नाम है रस्किन बॉन्ड। यस, तो इंडियन ब्रिटिश ऑथर है जिनका नाम है रस्किन बॉन्ड, इनकी यहाँ पे नई किताब आई है जिसका नाम है इट्स अ वंडरफुल लाइफ, जिसे एलेफ बुक कंपनी के द्वारा पब्लिश किया जाएगा मेरे साथियों। इन्हें यहाँ पे पद्मश्री और पद्म भूषण मिल चुका है और साथ ही साथ 1992 में इन्हें मिला है साहित्य अकेडमी अवार्ड भारतीय सरकार के द्वारा। अभी हाल ही में वो कौन सा राज्य है जिसने टॉप परफॉर्मिंग स्टेट का देखिए खिताब प्राप्त किया है under India smart cities award contest 2020 में? तो सही राज्य कौन सा देखिए पे उत्तर प्रदेश है। तो उत्तर प्रदेश आया है पहले स्थान पर, मध्य प्रदेश है सेकंड, तमिलनाडु है थर्ड पोजीशन पे। हम जब बात करते हैं इंदौर के बारे में साथियों, तो इंदौर को मिला पे इनोवेटिव आइडिया अवार्ड। तो बड़ोदरा, थाने, भुवनेश्वर को मिला देखिए top three cities in the country. Surat, Indore ने जीता है best award for the overall performance in 2020। Best union territory का जो अवार्ड मिला वो मिला चंडीगढ़ को। अहमदाबाद को मिला देखिए smart cities leadership award. Covid innovation award दिया गया यहाँ पे कल्याण डोंबिवली और वाराणसी को। और यहाँ पे ये अवार्ड दिए गए हैं किसके द्वारा, तो आंसर है ये दिए गए यहाँ पे किसके द्वारा मेरे साथियों, स्मार्ट सिटी मिशन जो आता है ministry of housing and urban affairs के अंदर। ये बात यहाँ पे की जा रही है, क्वेश्चन पूछेंगे आप लोगों से। अब पूछा जाए देखिए इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स थे जिसमें सोशल एस्पेक्ट भी है, जिसमें गवर्नेंस भी है। देखिए सोशल एस्पेक्ट में तिरुपति है जिसमें हेल्थ बेंचमार्क को देखिए बेंचमार्क लगाया है। गवर्नेंस की बात करते हैं तो बड़ोदरा इसमें शामिल किया गया है। कल्चर में इंदौर है मेरे साथियों। वहीं पे अर्बन अर्बन एनवायरनमेंट के अंदर भोपाल है, चेन्नई है, जिसमें देखिए क्लीन एनर्जी और रिस्टोरेशन ऑफ द रीस नहीं अच्छा भोपाल चेन्नई ओके। सैनिटाइजेशन के सैनिटाइजेशन में देखिए हम बात करते हैं तो तिरुपति है। इकोनॉमी में इंदौर है। बिल्ट एनवायरनमेंट के अंदर हम बात करते हैं इंदौर को रखा गया है जिसमें छप्पन दुकान को फेमस माना गया है। वाटर की बात करते हैं तो देहरादून है जहाँ पे स्मार्ट वाटर मीटरिंग सिस्टम को लागू किया गया है। अर्बन मोबिलिटी के अंदर औरंगाबाद है जहाँ पे माझी स्मार्ट बस चलती है शायद। और कोविड इनोवेशन अवार्ड में देखिए कल्याण डोंबिवली और वाराणसी को शामिल किया गया है, ये याद कर लीजिएगा। आज देखिए 27 जून की बात करते हैं तो 27 जून को देखिए फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ का निधन हुआ था मेरे साथी, उनका जन्म हुआ था 3 अप्रैल को। सैम मानेकशॉ की बात करते हैं तो पहले भारतीय देखिए थल सेना अधिकारी थे जिन्हें यहाँ पे 5 सितारा पोस्ट पे पहुंचे थे और ये थे फील्ड मार्शल भारत के पहले, तो पहले इंडियन आर्मी ऑफिसर थे जो प्रमोट किए गए थे 5 स्टार पोस्ट पर जिसका नाम है फील्ड मार्शल। और इन्होंने अपने कैरियर में, अपने 40 साल के कैरियर में 5 से ज्यादा युद्ध लड़े थे और भारत के बहुत ही फेमस यहाँ पे सैन्य अधिकारियों में से एक माने गए यहाँ पे सैम मानेकशॉ।
तो ये था साथियों आज का हमारा current affairs. अब आते हैं हमारे वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पर, वो ये है Unacademy पर देखिए आपके लिए बहुत कुछ नया है। आप अपने प्रिपरेशन को बहुत ज्यादा बूस्टअप कर सकते हैं Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म के साथ में, जहां पर आपको मिलने वाली है daily live classes, live test and quizzes, बहुत सारे स्ट्रक्चर कोर्सेज है। टॉप और बेस्ट एजुकेटर्स के जो बेस्ट है देखिए साथियों आ चुके हैं। आप यहाँ पे अगर एसएससी एस्पायरेंट है तो आपके लिए यहाँ पे संकल्प और सफलता बैचेस जो लॉन्च किए गए हैं 23 जून से। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्राइसेस होने वाली है यहाँ पे बढ़ने वाली है, तो जो अभी यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है सब्सक्रिप्शन में ले लीजिए by using my code HTSIR10। और साथ ही साथ यदि आप देखिए बहुत सारा एग्जाम जैसे एसएससी है, बैंक है, आरबीआई है, रेलवे, इनकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको कॉम्बो सब्सक्रिप्शन मिल सकता है मात्र यहाँ पे 14,395 में by using my code HTSIR10। तो यूज कीजिए मेरा कोड और यहाँ पे prices will fall down for you. और इस संडे देखिए होने वाला है एसएससी का कॉम्बैट जो होगा 12 बजे, आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं by using my code HTSIR10। Simply इसमें अनलॉक कीजिएगा और बहुत सारे स्कॉलरशिप को जीतने का मौका आपको मिलने वाला है। हम जब बात करते हैं साथियों तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जो है Harish Tiwari Sir Unacademy. यहाँ पे आपको लगातार सारी की सारी PDF मिलेंगे, साथ ही साथ आपको मेरी जो डेली क्लास की अपडेट मिलने वाली है वो भी मिलती रहेगी। आप में से यदि कोई विद्यार्थी मध्य प्रदेश की तैयारी कर रहा है, एमपी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, तो आज सुबह 8 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक लगातार 12 घंटे की मैराथन क्लास है जो मैं लेने वाला हूं लेट्स क्रैक एमपी एग्जाम पर। उस क्लास को जरूर देखिएगा if you are preparing for the MPPSC। ठीक है साथियों, चलो तो ये था हमारा पूरा का पूरा सेशन। तो all set, let's crack it. तो ये था हमारा सेशन। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए, अपना अपना ख्याल रखिएगा। हम मिलते हैं कल बेहतरीन सेशन के साथ में। तब तक के लिए साथियों जय हिंद, जय भारत।